नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप अपने घर पर wall putty को अप्लाई करना चाहता है और आपके दिमाग पर दोस्तों एक कंफ्यूज है कि भैया हम अपने घर पर wall putty तो अप्लाई करना चाहता है, लेकिन हमें दो तरह की wall putty हम लोगों का सामने है, तो हम किसको अप्लाई करें। एक होता है दोस्तों नॉर्मल wall putty और जो वाटरप्रूफिंग wall putty है, वाटरप्रूफिंग wall putty apply करने से हमें क्या क्या बेनिफिट मिलने वाला है दोस्तों, इसी topic के ऊपर आज की इस वीडियो में दोस्तों डिटेल से एक्सप्लेन करेंगे, ताकि आपके दिमाग पर जो कंफ्यूज है, कंफ्यूज दोस्तों बिल्कुल भी दूर हो जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे नॉर्मल wall putty की। तो नॉर्मल wall putty में होता क्या दोस्तों, आमतौर पर अगर दोस्तों मैं एशियन wall putty की बात करूं तो एशियन जो नॉर्मल wall putty है उसका अगर प्राइस कॉस्ट की बात करें तो कॉस्ट है दोस्तों एक चालीस किलो एशियन wall putty का बाजार में दोस्तों साढ़े सात सौ रुपया में आपको आराम से भैया मिल जाएगा। और साढ़े सात सौ रुपया में दोस्तों बिल्कुल स्मूथ फिनिश में इस पुट्टी को दो कोट अप्लाई करने से हमारा काम बन जाता है। या तो हम लोग घर के अंदर पर अप्लाई कर सकते हैं या फिर घर के बाहर दीवारों पर हम लोग अप्लाई कर सकते हैं। और बहुत लोग दोस्तों, आधे से ज़्यादा लोग इसी wall putty को भैया अप्लाई करता है। लेकिन अगर आप लोग दोस्तों मान लीजिए वाटरप्रूफिंग wall putty को अप्लाई करेंगे तो वाटरप्रूफिंग wall putty का जो कॉस्ट है नॉर्मल नॉर्मल wall putty के मुकाबले से दोस्तों दोगुना है, क्योंकि एक 40 किलो नॉर्मल wall putty का प्राइस है दोस्तों साढ़े सात सौ रुपया। वहीं दोस्तों एक एशियन वाटरप्रूफिंग wall putty का एमआरपी दोस्तों है पंद्रह सौ पचास रुपया। तो आप लोग दोस्तों इसी से अंदाजा लगा सकते हैं दोस्तों, क्योंकि दोनों का कवरेज एरिया बिल्कुल भी सेम है। नॉर्मल wall putty भी दोस्तों 12 से लेकर 15 स्क्वायर फीट वाल कवर देगा और जो वाटरप्रूफिंग wall putty है वो भी दोस्तों 12 से लेकर 15 स्क्वायर फीट हमारा कवर देगा। लेकिन दोस्तों जो हमारा वाटरप्रूफिंग wall putty है उसका दोस्तों क्षमता जो है, पावर जो है नॉर्मल wall putty से बहुत ज़्यादा है दोस्तों। क्योंकि अगर बाहरी दीवारों पर दोस्तों, खास करके हमारा जो घर की एक्सटीरियर है, एक्सटीरियर दीवारों में दोस्तों क्या होता है कि बारिश आने के कारण जगह जगह पर भैया सीलन आ जाता है और हमारा जो wall putty है वो तो पापड़ी बनकर निकलना शुरू हो जाता है, निकल जाता है। और wall putty के साथ दोस्तों हमारा पेंट भी खराब हो जाता है। और खास करके दोस्तों अगर हमारे घर के इंटीरियर की बात करें, घर के अंदर में बाथरूम पर या फिर किचन पर जो सटा हुआ वॉल होता है उसमें भी दोस्तों नीचे से सीपेज होने के कारण उसी वॉल पर पापड़ी बनकर निखारना शुरू हो जाता है और उसी से प्रॉब्लम शुरू हो जाता है दोस्तों। और तभी भैया हमें एहसास होता है कि इस wall putty को ना करके अगर हम लोग वाटरप्रूफिंग wall putty को अप्लाई करता तो ये जो प्रॉब्लम हमें दिख रहा है हमारे घर पर, ये प्रॉब्लम शायद हमें नहीं देखना मिलता दोस्तों। तो अगर दोस्तों आप लोग वाटरप्रूफिंग wall putty को अप्लाई करेंगे तो खास करके घर की एक्सटीरियर में, बाहरी दीवार पर जहां आपकी सीलन, जहां आपकी डेफनेस, जहां आपकी नोना आने की चांसेस है, उसी वॉल को सबसे पहले टारगेट करें और उसी जगह को दोस्तों जो हमारा वाटरप्रूफिंग wall putty है उसको अप्लाई करें, क्योंकि मेरे भाई वाटरप्रूफिंग wall putty का कॉस्ट ज़्यादा है। आपकी मन में तो है दोस्तों, आपकी बजट उतना सपोर्ट नहीं कर रहा है, आप चाहता है कि भैया हम लोग वाटरप्रूफिंग wall putty को अप्लाई करेंगे, तो अगर आपके पास उतना बजट नहीं है तो आप लोग अप्लाई नहीं कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि आपका जो जेब है वो साथ नहीं दे रहा है। इसलिए दोस्तों खास करके अगर आपके घर के इंटीरियर में अगर आप लोग अप्लाई नहीं करना चाहते हैं दोस्तों तो कोई बात नहीं, क्योंकि वाटरप्रूफिंग wall putty खास करके दोस्तों घर की बाहरी दीवार पर अप्लाई होता है। तो मेरे भाई अगर आप लोग घर के इंटीरियर में बाथरूम पर, किचन पर, ये दो जगह पर कम से कम वाटरप्रूफिंग wall putty को अप्लाई करें, ताकि दोस्तों ये दो जगह में सीलन आने का चांसेस ज़्यादा होता है दोस्तों, क्योंकि वाटरप्रूफिंग wall putty का जो वाटर रजिस्टर क्षमता क्षमता है दोस्तों वो काफ़ी ज़्यादा है। क्योंकि मान लीजिए ये हमारा वॉल है, तो इस वॉल पर दोस्तों जब बारिश आएगा ना तो जो हमारा नॉर्मल wall putty है वो बारिश का पानी दोस्तों अंदर भी चला जाता है पुट्टी के अंदर, क्योंकि पुट्टी जो normal putty है वो प्रॉपर तरीके से वाटर प्रूफिंग नहीं होता है दोस्तों। हाँ कुछ हद तक वाटर प्रूफिंग होता है लेकिन प्रॉपर तरीका से नहीं है। लेकिन मान लीजिए ये आपका दीवार है और इसमें आपने दोस्तों दो कोट का लेयर चढ़ाया है वाटरप्रूफिंग wall putty का, तो जब भी इसमें बारिश का झपटा हमारी दीवार पर दोस्तों आएगा तो वो बारिश दोस्तों नीचे की तरफ चला जाएगा। जो हमारा दीवार है, जो हमारा पुट्टी है, पुट्टी के अंदर दोस्तों छेद कर वो पानी बिल्कुल भी नहीं जाएगा, क्योंकि उसमें एक लेयर हो जाता है दोस्तों प्लास्टिक टाइप का, इसी को कहते हैं दोस्तों वाटर रजिस्टर। तो आप लोग अगर चाहे मेरे भाई कि हम लोग अपनी दीवारों पर दोस्तों वाटरप्रूफिंग wall putty को अप्लाई करना चाहता है, लेकिन हमारा उतना बजट नहीं है, तो आपका दोस्तों एक्सटीरियर में जहां आपकी बारिश का झपटा आने का चांसेस है, या फिर आपकी घरों की अगल बगल में किसी जगह पर तालाब है या बाथरूम का टैंकी है और आपकी दिमाग पर है भैया इस जगह से शायद सीपेज या फिर नोना या फिर सीलन आ सकता है हमारे वॉल पर, तो उस वॉल को टारगेट करके दोस्तों आप लोग वाटरप्रूफिंग wall putty को अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। भले ही इसका कॉस्ट, इसका खर्चा ज़्यादा है, लेकिन दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि दोस्तों मान लीजिए आपको बार बार रिपेंट करने का प्रॉब्लम से आप लोग बच सकता है। क्योंकि होता क्या है दोस्तों, एक नॉर्मल सा दीवार है हमारा, तो इसमें अगर हम लोग पेंट करेंगे ना तो अगर बारिश की मौसम है तो उस जगह पर दो तीन साल बारिश अगर ज़्यादा गिर जाए तो जाहिर सी बात है वो wall putty हमारा ख़राब हो जाता है दोस्तों। और ऐसे भी एक्सटीरियर में wall putty करना बहुत प्रॉब्लम है, क्योंकि उसमें हेयर क्रैक्स आ जाता है। अगर और खास करके दोस्तों बाहरी दीवार पर अगर आप लोग पुट्टी करने जा रहा है तो एक प्रोफेशनल पेंटर से दोस्तों पुट्टी करना, नहीं तो जो मतलब जिसको उतना जानकारी नहीं है और वो, वो पेंटर आपका घर में पुट्टी करेगा ना तो वो पुट्टी दोस्तों ज़्यादा लेयर कर देता है या मोटा कर देता है, तो उसमें क्रैक्स आने का क्षमता भी होता है दोस्तों।
तो मेरे भाई अगर आप लोग वाटरप्रूफिंग wall putty को अप्लाई करना चाहता है तो इस प्रोसेस को दोस्तों ध्यान से सुनना होगा। क्या सबसे पहले दोस्तों मान लीजिए जिस, जिस तरह से आपने normal putty को अप्लाई करेंगे, मिक्स करेंगे पानी से, वैसे ही दोस्तों आप लोग वाटरप्रूफिंग wall putty का दोनों मिक्सिंग का प्रोसेस बिल्कुल भी सेम है। लेकिन इस चीज़ का ध्यान देना दोस्तों, मान लीजिए ये हमारा डब्बा है, इसमें हमने पुट्टी मिक्सिंग कर दिया है और पुट्टी मिक्सिंग होते ही दोस्तों कम से कम 10 मिनट तक उस पुट्टी को छोड़ देना है, अप्लाई नहीं करना है, ताकि पुट्टी के अंदर जितने भी बबल या फिर यार हो वो पूरी तरह से दोस्तों चारों तरफ फैल जाए। और फैलने के बाद दोस्तों 10 मिनट बीत जाने के बाद फिर से एक बार पुट्टी का जो मिक्सचर मशीन होता है दोस्तों उसको अच्छे से फिर मिक्सिंग करें। मिक्सिंग करने के बाद 2 घंटे के अंदर जितना पुट्टी आप लगा सकता है अपनी वॉल पर उतना ही पुट्टी दोस्तों अप्लाई करें, फिर आपको वो बेनिफिट और फीचर दोस्तों सारे मिल जाएगा। और दोस्तों वाटरप्रूफिंग wall putty हो या फिर नॉर्मल wall putty, ये दोनों पुट्टी में से आपकी दिमाग पर अगर कोई भी सवाल है तो हमें कमेंट करना दोस्तों, आपके सवाल का जवाब देने की कोशिश करेंगे।